Hello guys, current affairs funda में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अभिषेक शर्मा और आज के इस वीडियो सेशन में हम 3 जनवरी तक के सभी इंपॉर्टेंट current affairs कवर करने वाले हैं। हमेशा की तरह आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, आज भी आपको काफ़ी कुछ जानने के लिए मिलेगा। साथ ही गाइस, इस सेशन को शुरू करने से पहले आप सभी को बताना चाहूँगा, यदि आप हमारे daily current affairs PDF, weekly PDF, monthly PDF और हर महीने के banking and economic awareness PDF चाहते हैं तो current affairs funda का वन ईयर मेंबरशिप प्लान आप ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में या फिर फर्स्ट कमेंट में मिल जाएगा। साथ ही आपको बता दें, जो ये हमारा वन ईयर मेंबरशिप प्लान है ये भी डिस्काउंटेड प्राइस पर उपलब्ध है। केवल टू फोर्टी नाइन रुपीज़ पे करके आप एक साल की Validity के साथ हमारा ये पीडीएफ कोर्स बाय कर सकते हैं और 5 जनवरी तक ये ऑफर रहने वाला है। कोई भी आपका पूरे साल भर एग्जाम हो, banking, SSC, railway of state, PCS, जहाँ पर भी जनरल अवेयरनेस या current affairs पूछे जाएंगे, सभी एग्जाम्स के लिए हमारा ये पीडीएफ कोर्स आपके लिए काफ़ी यूजफुल रहेगा। कोई भी अगर आपका डाउट है हमारे इस पीडीएफ कोर्स से संबंधित तो कमेंट बॉक्स में अवश्य लिखिएगा। चलिए फिर करते हैं शुरुआत इस वीडियो सेशन की। हमेशा की तरह सबसे पहले आज का क्वेश्चन देख लेते हैं। इसका आंसर आपको अभी कमेंट बॉक्स में करना है। Name the satellite launched by ISRO that will study X-rays emitted by phenomena in space and their polarization from Earth orbit. ISRO द्वारा लॉन्च किए गए उपग्रह का नाम बताइए जो अंतरिक्ष में उत्सर्जित एक्सरे और पृथ्वी कक्षा से उनके ध्रुवीकरण का अध्ययन करेगा। ऑप्शंस है एक्सपोरे, एक्सपोसेट, पोलर सेट या फिर विक्रांत एक्स। जल्दी से आंसर कर दिए, फिर हम आगे बढ़ते हैं। इसी तरह क्वेश्चन यदि आप प्रैक्टिस करना चाहते हैं तो हमें टेलीग्राम पर जरूर ज्वाइन करें। Current affairs funda नाम से हमारा टेलीग्राम चैनल है। Who has been appointed as the chairman of the 16th Finance Commission by the central government? केंद्र सरकार द्वारा सोलहवें वित्त आयोग का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन सी है अरविंद पनगरिया। आपको जानना चाहिए कि सेंट्रल गवर्नमेंट ने फॉर्मर नीति आयोग वाइस चेयरमैन अरविंद पनगरिया को सिक्सटीन्थ फाइनेंस कमीशन का चेयरमैन नियुक्त किया है। साथ ही ऋत्विक रंजनम पांडे ये इस सिक्सटीन्थ फाइनेंस कमीशन के सेक्रेटरी होंगे। आपको जानना चाहिए जो एक कमीशन है ये अपनी रिपोर्ट 31 अक्टूबर 2025 तक अवेलेबल कराएगा और जो इसकी सिफारिशें हैं वो 1 अप्रैल 2026 से लागू की जाएंगी, यानी कि जो सिफारिश का पीरियड रहेगा लागू करने का वो 2026-27 से 2030-31 तक का रहेगा, 5 साल के पीरियड के लिए। आपको जानना चाहिए जो फाइनेंस कमीशन है, जो सिक्सटीन फाइनेंस कमीशन है, इसका कार्य क्या रहेगा। जो भी टैक्स आता है सेंट्रल गवर्नमेंट के पास तो उसका किस तरह से बंटवारा हो स्टेट्स के साथ, साथ ही स्टेट्स की जो स्टेट्स के पास जो टैक्स आता है उसका किस तरह से बंटवारा हो सके, और जो पंचायत हैं, म्यूनसिपैलिटीज़ हैं, उनका फाइनेंशियल जो स्ट्रक्चर है वो किस तरह से मजबूत किया जा सके। इसको आप एक एग्जांपल से इस तरह समझ सकते हैं। मान लीजिए सेंट्रल गवर्नमेंट को किसी आ, किसी टैक्स से जो है 100 रुपये प्राप्त हुए तो उसमें से 41 रुपये उसने स्टेट्स के लिए निकाल दिए। 100 रुपीज़ प्राप्त हुए, 41 रुपीज़ उसने स्टेट्स के लिए निकाल दिए और 59 रुपीज़ अपने पास रख लिए। अब जो 41 रुपीज़ स्टेट्स के लिए उसने निकाले हैं तो उनको अब अलग-अलग स्टेट्स में कैसे बांटा जाए, किसे कितना दिया जाए, किस आधार पर दिया जाए, ये सभी फाइनेंस कमीशन बताएगी। पनगड़िया की अगर हम बात करें, ये एक ट्रेड इकोनॉमिस्ट हैं, नीति आयोग के फर्स्ट वाइस चेयरमैन रह चुके हैं जनवरी 2015 से अगस्त 2017 तक। 2017 में इंडिया के जी ट्वेंटी शेरपा भी रहे। अप्रैल 2023 में ये नालंदा यूनिवर्सिटी के चांसलर भी अपॉइंट किए गए। फाइनेंस कमीशन आपको बता दें प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया द्वारा कॉन्स्टिट्यूट की जाती है आर्टिकल 280 के तहत, और सबसे पहले 1951 में पहली फाइनेंस कमीशन इस्टेब्लिश की गई थी under finance commission miscellaneous provisions act 1951। Constitution के हिसाब से जो कमीशन है ये हर 5 साल में अपॉइंट की जाती है। इसमें एक चेयरमैन होते हैं और 4 अदर मेंबर्स होते हैं। क्षितिज चंद्र नियोगी, जिन्हें केसी नियोगी भी कहते हैं, ये फर्स्ट फाइनेंस कमीशन के चेयरमैन रहे। Which state set a Guinness World Record on January 1st after more than 50,000 people performed Surya Namaskar simultaneously at 108 venues? किस राज्य ने 1 जनवरी को 108 स्थानों पर 50,000 से अधिक लोगों द्वारा एक साथ सूर्य नमस्कार करने के बाद गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन ए गुजरात। आपको जानना चाहिए कि गुजरात राज्य ने 1 जनवरी को गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया है क्योंकि यहाँ पर अलग-अलग लोकेशंस पर 50,000 से ज़्यादा लोगों ने एक साथ सूर्य नमस्कार किया है। आप सभी जानते हैं सूर्य नमस्कार या सन सैल्यूटेशन एक एंशिएंट योगा प्रैक्टिस है जिसमें हम जो है सन को प्रणाम करते हैं अलग-अलग पोस्चर्स में, आसन्स में। मेन इवेंट जो है इसका ये मोधेरा सन टेम्पल जो कि मेहसाणा डिस्ट्रिक्ट गुजरात में है, यहाँ आयोजित हुआ।
The Union Home Ministry declared which political separatist outfit as an unlawful association under UAPA. केंद्रीय गृह मंत्रालय ने यूएपीए के तहत किस राजनीतिक अलगाववादी संगठन को गैरकानूनी संघ घोषित किया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन डी है तहरीक ए हुर्रियत जम्मू एंड कश्मीर। जानिएगा सेंट्रल गवर्नमेंट ने तहरीक ए हुर्रियत जम्मू एंड कश्मीर, जो कि एक सेपरेटिस्ट आउटफिट है जिसकी स्थापना 2004 में प्रो पाकिस्तान हुर्रियत सैयद अली शाह गिलानी द्वारा की गई थी, इसे सेंट्रल गवर्नमेंट ने अब अनलॉफुल एसोसिएशन घोषित किया है पाँच साल के पीरियड के लिए under the lawful activities prevention act 1967। साथ ही आपको जानना चाहिए जो गैंगस्टर है गोल्डी बरार, जो कि पंजाबी सिंगर सिद्धू मूसेवाला के मर्डर के पीछे मास्टरमाइंड है, इसे भी हाल ही में सेंट्रल गवर्नमेंट ने इसी यूएपीए एक्ट के तहत टेररिस्ट घोषित किया है। Which player won the Scottish Junior Open Squash under 19 title? किस खिलाड़ी ने Scottish Junior Open Squash under 19 खिताब जीता? सही आंसर ऑप्शन ए है अनाहत सिंह। देखिए Indian teenager squash player Anahat Singh, इन्होंने अपना डोमिनेंस जो है जारी रखा है और गर्ल्स अंडर 19 टाइटल जीत लिया है 2023 Scottish Junior Open Squash Championship में, जो कि एडिनबर्ग में हुई है। इन्होंने फाइनल में रॉबिन मैक एल्पाइन को हराया है। वहीं स्पोर्ट्स से संबंधित एक और न्यूज़ देखेंगे, सिमरजीत सिंह और रजनी एतिमरपू ये मेंस एंड वीमेंस साइड को लीड करेंगे। हॉकी इंडिया ने इनका नाम जो है उजागर किया है कि ये F I H hockey five S world cup जो मुस्कैट ओपन में होगा, वहाँ पर ये मेंस एंड वीमेंस भारतीय टीम को जो है रिप्रेजेंट लीड करेंगे। Who became men's world blitz champion? पुरुष वर्ग में विश्व ब्लिट्स चैंपियन कौन बना है? सही आंसर ऑप्शन डी है मैग्नस कार्लसन। देखिए 2023 वर्ल्ड ब्लिट्स चेस चैंपियनशिप, ये 2023 एडिशन रहा इस एनुअल चेस टूर्नामेंट का जिसे फाइट द्वारा ऑर्गेनाइज किया जाता है और इस बार ये समरकंद उज्बेकिस्तान में हुआ है। मेंस वर्ल्ड ब्लिट्स चैंपियन बने हैं नॉर्वे के मैग्नस कार्लसन, ये इनका सातवां टाइटल है। वहीं वीमेंस वर्ल्ड ब्लिट्स चैंपियन बनी है रशिया की वेलेंटीना कुनीना। वहीं आपको जाना चाहिए Indian grand master Koneru Humpy, इन्होंने सिल्वर मेडल जीता है वर्ल्ड वुमेन रैपिड चैंपियनशिप 2023 में समरकंद उज्बेकिस्तान में। चेस की बात हो रही है। अनस्टेसिया बोदनारुक जो कि रशिया की हैं, इन्होंने वुमेन्स टाइटल जीता है यहाँ, और मैग्नस कार्लसन ने यहाँ पर पुरुष टाइटल जीता है, अपना फिफ्थ टाइटल ये जीता है इन्होंने यहाँ।
What is the name of the NASA rover that conducted the survey of crater lake Jezero on Mars? NASA के उस रोवर का क्या नाम है जिसने मंगल ग्रह पर क्रेटर झील जेजेरो का सर्वेक्षण किया? सही आंसर ऑप्शन डी है परसिवरेंस। नासा ने अनाउंस किया है कि जो इसका परसिवरेंस रोवर है इसे जिस कार्य के लिए मार्स प्लेनेट पर भेजा गया था जब इसने फरवरी 2021 में लैंड किया, तो वो कार्य इसने जो है अपना पूरा किया है। इसका जो बेसिक टास्क था वो ये था कि मार्स पर जो एक क्रेटर है जेजेरो नाम की, क्रेटर मतलब एक तरह का दबा हुआ हिस्सा है ना, जैसे झील टाइप बन जाती है जिससे, इस तरह का क्रेटर वहाँ पर है मार्स में, इसका नाम जेजेरो है, एंशिएंट क्रेटर लेक है ये। तो यहाँ से कुछ सैंपल लिए हैं और पास्ट लाइफ के एविडेंस भी यहाँ से प्राप्त हो सकते हैं। जेजेरो जैसे मैंने आपको बताया मार्स पर एक क्रेटर है और कहा जाता है कि एक टाइम पर इसमें जो है वाटर हुआ करता था। Who is the new defence minister of China? चीन के नए रक्षा मंत्री कौन है? सही आंसर ऑप्शन बी है डोंग चुन। ओह माफ़ कीजिएगा, ये क्वेश्चन जो है गलत टाइप हो गया। देखिए मैं आपको बताता हूँ, पीडीएफ में मैं इसको सही कर दूंगा, है ना, मैंने भी ध्यान नहीं दिया। एक्चुअली क्वेश्चन ये था कि रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने एक जो गर्ल्स सैनिक स्कूल है उसको कहाँ इनोग्रेट किया है, इस तरह से क्वेश्चन था। माफ़ माफ़ी चाहूँगा इसके लिए। तो डायरेक्ट हम आंसर देखेंगे। देखिए रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने समविद गुरुकुलम गर्ल्स सैनिक स्कूल इसे वृंदावन मथुरा उत्तर प्रदेश में इनोग्रेट किया है और the first all girls Sainik school with strength of approx 870 students has been inaugurated under the initiative of establishing 100 new Sainik schools in partnership mode with NGOs, private, state government schools in all state union territories, of which 42 have been set up. तो ये जो है ना पहला गर्ल्स सैनिक स्कूल है, याद रखिएगा, इसे वृंदावन मथुरा में जो है स्थापित किया गया है। 870 स्टूडेंट्स की स्ट्रेंथ है और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया जो है 100 न्यू सैनिक स्कूल्स भी बना रही है NGO and private state government schools के साथ मिलकर। 42 ऑलरेडी सेटअप की जा चुकी हैं और 33 ऑलरेडी सैनिक स्कूल जो है हमारे देश में फंक्शन कर रहे हैं। Who has assumed charge as the chief of material? Material प्रमुख के रूप में किसने कार्यभार संभाला? सही आंसर ऑप्शन सी है किरण देशमुख। देखिए वाइस एडमिरल किरण देशमुख इन्हें चीफ ऑफ मटेरियल नियुक्त किया गया है। और अपॉइंटमेंट देखते हैं इस तरह की। वाइस एडमिरल बी शिवकुमार इन्हें controller warship production and acquisition का चार्ज दिया गया है। वाइस एडमिरल वी श्रीनिवास ये thirtieth flag officer commanding in chief southern naval command naval base Kochi का जो है इन्हें चार्ज दिया गया है।
What is the total amount of gross GST collection during April to December 2023? अप्रैल से दिसंबर 2023 के दौरान सकल जीएसटी संग्रह की कुल राशि कितनी है? सही आंसर ऑप्शन ए है 14.97 लाख करोड़ रुपीस। देखिए, अप्रैल से दिसंबर 2023 के पीरियड में जो ग्रोस जीएसटी कलेक्शन रहा इसमें 12% की ईयर ऑन ईयर ग्रोथ देखने के लिए मिली है और ये 14.97 लाख करोड़ रुपीस पर पहुंच गया है। जबकि अगर हम अप्रैल से दिसंबर 2022 की बात करें उस वक्त ये 13.40 लाख करोड़ था। Average monthly gross GST collection 1.66 lakh crore rupees रहा है फर्स्ट नाइन्थ मंथ में इस फिस्कल ईयर के। और अगर आपको बताएं जो 12% का इंक्रीज़ ये देखने के लिए मिला है, क्योंकि अगर हम पिछले फिस्कल की बात करें तो 1.49 लाख करोड़ रुपीस था जो एवरेज जीएसटी कलेक्शन था। अच्छा, अब अगर हम बात केवल दिसंबर 2023 की पर करें तो यहाँ पर ग्रोस जीएसटी रेवेन्यू ये रहा आपका 1,64,882 करोड़ रुपए और ये सातवां महीना है जब जीएसटी कलेक्शन 1.60 लाख करोड़ रुपीस से ज़्यादा का पहुंचा है। और जो दिसंबर का जो ये रेवेन्यू है ये 10.3% हायर रहा है लास्ट ईयर दिसंबर के महीने में कलेक्ट हुए जीएसटी से। How much of the 2000 rupees bank notes in circulation on May 19, 2023 has been withdrawn by December 29, 2023? 2000 रुपये के कितने प्रतिशत बैंक नोट 29 दिसंबर 2023 तक वापस ले लिए गए हैं? सही आंसर ऑप्शन सी है 97.38%। देखिए, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने अनाउंस किया है कि 2000 रुपये के जो बैंक नोट्स हैं वो 19 मई 2023 को जो है एक सर्कुलेशन उन्होंने जारी किया था कि इन्हें अब विड्रॉ विड्रॉ किया जाता है। और उस वक्त जो 2000 रुपये के बैंक नोट्स थे सर्कुलेशन में उनकी वैल्यू 3.56 लाख करोड़ रुपीस की थी, अगर हम 19 मई 2023 तक की बात करें। और अब 29 दिसंबर 2023 तक ये 9,330 करोड़ रुपए ही बचे हैं। यानी कि कहने की बात यह है कि सत्तानवे दशमलव तीन आठ प्रतिशत, ninety seven point three eight percent two thousand rupees bank notes जो है वापस आ चुके हैं। आपको बता दें two thousand rupees bank notes जो हैं अभी भी लीगल टेंडर हैं। Who was re-elected for a second term as president of Democratic Republic of Congo? Congo लोकतांत्रिक गणराज्य के राष्ट्रपति के रूप में दूसरे कार्यकाल के लिए किसे फिर से चुना गया? सही आंसर ऑप्शन सी है फेलिक्स त्शिसेकेडी। देखिए, डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कॉन्गो के प्रेसिडेंट हैं फेलिक्स त्शिसेकेडी और इन्होंने फिर से जो है री इलेक्शन जीत लिया है। अगर हम इस देश की बात करते हैं, कैपिटल किंशासा है, करेंसी है Congolese franc. Which Indian state is in the top position in terms of total registered investors on the National Stock Exchange NSE? National Stock Exchange पर कुल पंजीकृत निवेशकों के मामले में कौन सा भारतीय राज्य शीर्ष स्थान पर है? सही आंसर ऑप्शन बी रहेगा महाराष्ट्र।
देखिए, नेशनल स्टॉक एक्सचेंज पर जो इन्वेस्टर बेस है उसमें 22% की वृद्धि देखी गई है, जहां पहले 7 करोड़ इन्वेस्टर्स थे, अब 8.54 करोड़ पहुंच गए हैं कैलेंडर ईयर 2023 में। महाराष्ट्र टॉप पोजीशन पर है 1.49 करोड़ इन्वेस्टर्स के साथ। उसके बाद उत्तर प्रदेश है सेकंड पोजीशन पर 90 लाख इन्वेस्टर्स के साथ। तीसरे नंबर पर गुजरात है 77 लाख इन्वेस्टर्स के साथ और उसके बाद फिर वेस्ट बंगाल है 48 लाख इन्वेस्टर्स के साथ। 99.85% ऑफ इंडियाज पोस्टल पिन कोड्स कवर हो चुके हैं इन्वेस्टर रजिस्ट्रेशन में और 161.4 लाख न्यू इन्वेस्टर्स ऐड किए गए 2023 में। जो मार्केट कैपिटलाइजेशन है स्मॉल एंड मीडियम एंटरप्राइजेज या फिर एसएमई कंपनीज का, जो कि एनएससी इमर्स प्लेटफॉर्म पर लिस्टेड हैं, इनका मार्केट कैपिटलाइजेशन 1 लाख करोड़ रुपए के मार्क को क्लोज क्रॉस कर चुका है। ठीक है, पहली बार जब से कि ये प्लेटफॉर्म 2012 से जब तक अस्तित्व में आए उसके बाद से। Adani Enterprises Limited and Serious International Holding Limited established a joint venture. What is the name of this joint venture? Adani Enterprises Limited और सीरियस इंटरनेशनल होल्डिंग लिमिटेड ने एक संयुक्त उद्यम स्थापित किया है। इस संयुक्त उद्यम का क्या नाम है? सही आंसर ऑप्शन डी है सीरियस डिजिटेक इंटरनेशनल लिमिटेड। देखिए, अडानी एंटरप्राइजेस लिमिटेड और सीरियस इंटरनेशनल होल्डिंग्स लिमिटेड जो कि सब्सिडरी है इंटरनेशनल होल्डिंग कंपनी यूएई की, इन्होंने एक जॉइंट वेंचर बनाया जिसका नाम है Serious Digitech International Limited, Serious JV. इसमें सीरियस जेवी के 51% जो है शेयर रहेंगे, वहीं अडानी ग्लोबल के 49% शेयर रहने वाले हैं। तो डिजिटल ट्रांसफॉर्मिंग से संबंधित है ये। What is the share of life insurance policies sold to women in India for the year 2022-23? वर्ष 2022-23 के लिए भारत में महिलाओं को बेची गई जीवन बीमा पॉलिसियों की हिस्सेदारी कितनी है? सही आंसर ऑप्शन बी है 34.2%। आपको जानना चाहिए कि महिलाओं को जो लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसीज़ बेची गई हैं इंडिया में 2022-23 में, वो उनमें गिरावट देखने के मिली है। 2021-22 तक 34.7% उनका शेयर हुआ हुआ करता था। ठीक है, टोटल टोटल जो पॉलिसीज़ बेची गई हैं उनमें से जो महिलाओं को बेची गई हैं उसमें वो जो है 34.7% रहता था, लेकिन 2022-23 में 34.2% रहा है। तो हल्की सी गिरावट देखने को मिली है, ऐसा आईआरडीआई ने अपनी रिपोर्ट में बताया, अपनी स्टडी में बताया है। फिर इसके बाद 2022-23 की अगर हम बात करते हैं तो जो number of life insurance policies हैं जो वुमेन को इश्यू की गई हैं ये 97.38 लाख पहुंची हैं।
जिसमें से आ, मतलब 2.84 करोड़ पॉलिसीज़ में से 97.38 लाख पॉलिसीज़ महिलाओं को इशू की गई हैं। कर्नाटक इस मामले में पहले नंबर पर है, 44.23% जो शेयर है सभी राज्यों में वो कर्नाटक के पास है अगर हम महिलाओं को बेची पॉलिसीज़ की बात करें। सबसे लोएस्ट शेयर लद्दाख का है 23.1%। अगर हम लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसी पॉलिसीज़ की बात करते हैं तो क्लेम सेटलमेंट रेशो ये घटा है, ये 98.45% रहा है 2022-23 में, वहीं 2021-22 में 98.64% था। अगर हम हेल्थ इंश्योरेंस सेक्टर की बात करें तो यहाँ पर general and health insurance companies ने 85.66% क्लेम्स जो है सेटल किए हैं। The Reserve Bank of India has cancelled the licence of which city based Faiz Mercantile Cooperative Bank Limited. भारतीय रिजर्व बैंक ने किस शहर स्थित Faiz Mercantile Cooperative Bank Limited का लाइसेंस रद्द कर दिया है? सही आंसर ऑप्शन बी है नासिक। देखिए रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने Faiz Mercantile Cooperative Bank Limited Nashik Maharashtra का लाइसेंस रद्द कर दिया है। साथ ही आरबीआई ने Musiri Urban Cooperative Bank Limited Tamil Nadu का लाइसेंस रद्द किया। आरबीआई ने आदर्श महिला नाग, नागरी सहकारी बैंक मर्यादित औरंगाबाद महाराष्ट्र का लाइसेंस रद्द कर दिया। आरबीआई ने Botad People's Cooperative Bank Limited Botad Gujarat का भी लाइसेंस रद्द किया। आरबीआई ने एक लाख रुपए का जुर्माना लगाया है United Cooperative Bank Limited Ahmedabad Gujarat पर आरबीआई ने दो लाख रुपए का जुर्माना लगाया है। Sardarganj Mercantile Cooperative Bank Limited Patan Gujarat पर आरबीआई ने पचास हज़ार रुपये की मॉनेटरी पेनल्टी लगाई है। Panchsheel Mercantile Cooperative Bank Limited Surat Gujarat पर आरबीआई ने पाँच हज़ार रुपये की मॉनेटरी पेनल्टी लगाई है। Shri Chaitanya Cooperative Bank Limited Nabadwip West Bengal पर आरबीआई ने एक लाख रुपए की मॉनेटरी पेनल्टी लगाई है। Vidyanand Cooperative Bank Limited Solapur Maharashtra पर। Which small savings scheme had its returns raised from 8% to 8.2% for the first quarter of 2024? 2024 की पहली तिमाही के लिए किस लघु बचत योजना का रिटर्न 8% से बढ़ाकर 8.2% कर दिया गया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन डी है 8। सही आंसर रहेगा इसमें सुकन्या समृद्धि योजना। आज पता नहीं क्या हो गया <laughs> इसमें ऑप्शन जो है सही नहीं किए। ऑप्शन इसमें इस तरह से होने थे कि पीपीएफ या फिर नेशनल सेविंग सर्टिफिकेट या फिर सुकन्या समृद्धि योजना या फिर थ्री ईयर डिपॉजिट। ठीक है, खैर इसका ये पढ़ते हैं एक्सप्लेनेशन। माफ़ी चाहूँगा आज ये दो क्वेश्चन में जो हुई ऐसा होता नहीं है अमूमन मेरे से अब, पर जो है माइंड जो है, जबकि मैंने पीपीटी पढ़ने के बाद रिकॉर्ड करता हूँ खैर चलिए कोई नहीं, आप इतने समझदार हैं कि समझ जाएंगे इस चीज़ को, इतना बड़ा इशू नहीं है। चलिए देखते हैं, पीडीएफ में मैं इसको सही कर दूंगा और जो लोग डेली वैसे नोट कर रहे हैं वो ऑप्शंस अपने आप बना लेना, मैं आपको बता दूंगा। देखिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने जो स्मॉल सेविंग्स स्कीम्स हैं इनके जो इंटरेस्ट रेट है वो अनाउंस किए हैं जनवरी से मार्च 2024 क्वार्टर के लिए। तो यूनियन गवर्नमेंट ने डिसाइड किया है कि जो सुकन्या समृद्धि अकाउंट स्कीम है उस पर जो इंटरेस्ट मिलेगा वो 8% से बढ़कर अब 8.2% हो गया है। जो 3 ईयर टाइम डिपॉजिट्स हैं उन पर 7% पहले मिलता था, अब 7.1% मिलेगा इस जनवरी से मार्च क्वार्टर के लिए। और जबकि और जो अदर स्मॉल सेविंग स्कीम है उन पर जो इंटरेस्ट रेट है वो वही बना रहेगा जो पहले था, यानी कि जो इंटरेस्ट रेट है पीपीएफ पर, पब्लिक प्रोविडेंट फंड पर, वो 7.1% रहेगा। नेशनल सेविंग सर्टिफिकेट एनएससी पर 7.7%, सीनियर सिटीजन सेविंग्स स्कीम पर 8.2%। आपको बता दें जो गवर्नमेंट है ये पीरियोडिकली इंटरेस्ट रेट जो देती है स्मॉल सेविंग स्कीम पर, इन्हें रिव्यू करती रहती है क्वार्टरली बेसिस पर। और क्या मेथोडोलॉजी यूज़ किया जाता है, जो श्यामला गोपीनाथ कमेटी ने 2011 में जो मेथोडोलॉजी दी थी इन रेट्स को डिटरमाइन करने के लिए, उसके हिसाब से। तो ये पॉइंट नोट कीजिएगा। स्मॉल सेविंग स्कीम्स तीन कैटेगरी में है, savings deposit, social security schemes और मंथली इनकम प्लान। तो सेविंग डिपॉजिट की अगर बात करें, इसमें 1 से 3 साल तक के जो टाइम डिपॉजिट, 5 साल के रिकरिंग डिपॉजिट आते हैं। इसमें सेविंग सर्टिफिकेट जैसे कि नेशनल सेविंग सर्टिफिकेट आता है, किसान विकास पत्र आता है। दूसरा फिर सोशल सिक्योरिटी स्कीम, इसमें public provident fund, Sukanya Samriddhi account, senior citizen savings scheme आता है। और जो मंथली इनकम प्लान है इसमें मंथली इनकम अकाउंट आता है। जो इंटरेस्ट रेट है small saving schemes like PPF, NSC etcetera, ये मार्केट लिंक्ड है और जो 10 साल की गवर्नमेंट सिक्योरिटीज यील्ड है इसके हिसाब से तय होते हैं। तो ये हैं फिलहाल जो रेट हैं, ठीक है, इन्हें आप देख सकते हैं। जब एग्ज़ाम में जाएं तो एक बार कुछ चीज़ें ऐसी नोट रखा करो अपने पास, जो जैसे इस तरह के आंकड़े होते हैं ना कि कोई एग्ज़ाम देने जा रहे हैं तो हमें ये ज़रूर देखना है, ठीक है। तो इन्हें अभी अब आप भले ही मत देखिएगा, जब आपका एग्ज़ाम हो एक दिन पहले देख कर चले गए। ऐसे ही रेपो रेट ये सब जो होते हैं, रिवर्स रेपो रेट कितना चल रहा है, ये बैंक रेट, ये सब इन्हें देख कर चले गए। प्रीवियस असाइनमेंट क्वेश्चंस के आंसर देखेंगे। ट्वेल्थ Divya Kala Mela 2023 to be inaugurated in which city? Surat, Gujarat. Who recently step down from the post of president of Janata Dal United? Lalan Singh. Which country conducted light test of indigenously developed Fateh 2 rocket system? Pakistan. Qatar Court of Appeals has set aside death sentence handed to 8 former Indian Navy personnel in which case? Dahra Global case. President Draupadi Murmu gave assent to 3 new criminal bills and Telangana bills 2023 on which date? 25 December 2023. आप में से कई स्टूडेंट्स बिल्कुल सही आंसर किया है। इसी तरह से आप पार्टिसिपेट करते रहिए। चलिए आज के असाइनमेंट क्वेश्चन देखेंगे। Where is Nanda Devi mountain located? DRDO celebrate the 66th foundation day on which date? Who finished as the top goal scorer in world football in 2023? North India's first river rejuvenation project Devika is in which state और UT?
Union territory. प्रधानमंत्री Narendra Modi launch 46 project estimated at 15,700 crore rupees in Ayodhya and inaugurate the airport and the revamped Ayodhya Dham Junction railway station. What is the name of the airport? तो इन पांचों क्वेश्चंस के आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देने हैं। यदि आपको एक क्वेश्चन का आंसर भी आता है तो भी आप हमें कमेंट बॉक्स में अवश्य से बताइएगा। साथ ही current affairs funda को आप टेलीग्राम पर भी ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर रेगुलर वीडियो अपडेट्स और करंट क्विज हम आप सभी के लिए डालते रहते हैं। साइड डिस्क्रिप्शन ग्रुप में आप किसी भी क्वेश्चन का सोल्यूशन पा सकते हैं। दोस्तों हमारे current affairs की प्लेलिस्ट दी गई है, इसको आप जरूर देखें। अपने दोस्तों के साथ, फेलो स्टूडेंट के साथ हमारे current affairs को आप शेयर जरूर करें। आज का ये सेशन आपको कैसा लगा आप कमेंट बॉक्स में अवश्य बताइएगा। Thank you guys.